तो दोस्तों आज तारीख हो गई है 12 अप्रैल 2024 की, साथ ही में दिन है शुक्रवार का। तो आइए बिना देर किए फटाफट से जानते हैं aaj ki taza khabar और मुख्य समाचार। तो देखिए आज के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर, सत्रह फीसदी महंगे हो सकते हैं Mobile Recharge के प्लान, फाइव जी सर्विस के लिए भी पाँच से दस फीसदी ज्यादा चार्ज देना पड़ेगा। जी हाँ, टेलीकॉम कंपनियां मोबाइल सर्विस के अलग अलग प्लान का टैरिफ बढ़ाने जा रही है। एंटिक स्टॉक ब्रोकिंग की रिपोर्ट के मुताबिक पंद्रह से सत्रह फीसदी की बढ़ोतरी की जा सकती है। वहीं बताया गया है Mobile Recharge प्लान के दामों में बढ़ोतरी का फैसला जून या जुलाई में लिया जा सकता है। आसान शब्दों में कहें तो लोकसभा चुनाव के बाद। साथ ही में बताया गया है कि कुछ अन्य एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है कि मोबाइल फोन सर्विस बीस फीसदी महंगी हो जाएगी। वहीं बताया गया है फोर जी के मुकाबले फाइव जी के प्लान के लिए पाँच से दस फीसदी ज्यादा चार्ज देना पड़ सकता है। कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो आने वाले जून या जुलाई के महीने में जो Mobile Recharge के प्लान है उनके दामों में पंद्रह से बीस फीसदी तक की बढ़ोतरी हो सकती है। वहीं बताया गया है जो फाइव जी प्लान होंगे तो फाइव जी के प्लान फोर जी के मुकाबले में पाँच से दस फीसदी ज्यादा महंगे होंगे। तो दोस्तों अगर आने वाले जून या जुलाई के महीने में Mobile Recharge के प्लान बीस फीसदी महंगे हो जाते हैं तो इसका मतलब ये होगा कि जो सौ रुपए का प्लान है वो एक सौ बीस रुपए का हो जाएगा। वहीं चौरासी दिन वाला जो प्लान है जिसकी कीमत करीब छह सौ रुपए के आसपास है तो बीस फीसदी के हिसाब से ये प्लान लगभग साठ से सत्तर रुपए महंगा हो जाएगा। ऐसे ही अगर फाइव जी की बात करें तो मिसाल के तौर पर अगर कोई फोर जी का प्लान सौ रुपए का है तो ठीक वैसा ही प्लान फाइव जी में एक सौ पाँच रुपए या एक सौ दस रुपए का मिलेगा। बस फर्क ये होगा कि स्पीड ज्यादा होगी। तो दोस्तों जल्दी आने वाले दिनों में आम जनता पर ये एक और महंगाई की मार पड़ने वाली है। देखें अगली खबर, बेंगलुरु रामेश्वरम कैफे ब्लास्ट के दो आरोपी कोलकाता से हुए गिरफ्तार। शाजिब ने अपने पास आईडी रखी थी, तहा ने बनाया था प्लान। ये दोनों ही आईएसआईएस मॉडल से जुड़े हुए हैं और दोनों ही मुस्लिम हैं। जी हाँ, बेंगलुरु के रामेश्वरम कैफे ब्लास्ट मामले में एनआईए ने अभी हाल ही में शुक्रवार को कोलकाता से दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनके नाम अब्दुल मतीन ताहा और मुसाविर हुसैन शाजिब है। एनआईए के मुताबिक अभी हाल ही में बीते दो मार्च को शाजिब ने कैफे में आईडी रखा था, यानी कि एक बम जैसी चीज, जबकि ताहा ने इसका पूरा प्लान तैयार किया था। वहीं बताया गया ये दोनों आईएसआईएस से जुड़े हुए हैं, यानी आतंकी संगठन से। हालांकि अब इन्हें पकड़ लिया गया है। शायद आपको पता होगा अभी हाल ही में बेंगलुरु में एक बड़ा ही मशहूर कैफे है रामेश्वरम के नाम से, तो यहीं पे ब्लास्ट हुआ था। किसी की जान तो नहीं गई, हालांकि कुछ लोग घायल हुए थे। देखिए अगली खबर के PM Modi बोले, जम्मू कश्मीर को फिर राज्य का दर्जा मिलेगा, यहाँ जल्द ही चुनाव होंगे। आतंकवाद, अलगाववाद और पत्थरबाजी अब यहाँ चुनावी मुद्दा नहीं रहा। जी हाँ, प्रधानमंत्री मोदी ने अभी हाल ही में शुक्रवार को जम्मू कश्मीर के उधमपुर में रैली की। उन्होंने कहा कि वो समय दूर नहीं है जब जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा के चुनाव होंगे, इसे वापस राज्य का दर्जा मिलेगा। आप अपने विधायक मंत्रियों से अपने सपने साझा कर सकेंगे। PM Modi ने आगे कहा कि जम्मू कश्मीर में दशकों बाद ये पहला चुनाव है जब आतंकवाद, अलगाववाद और पत्थरबाजी या सीमा पार से गोलीबारी जैसे मुद्दे नहीं है, यानी कि अब बात केवल देश की या राज्य की या तरक्की की हो रही है। हालांकि आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटने से पहले जम्मू कश्मीर का ये मुद्दा होता था कि कौन सी ऐसी पार्टी आएगी या कौन सा ऐसा शासन आएगा जो वहाँ पर पत्थरबाजी बंद करवा दे, सीमा पार से जो गोलीबारी होती है उसको बंद करवा दे, आतंकवाद को बंद करवाए। हालांकि PM Modi के मुताबिक ये सभी परेशानियां अब वहाँ के मुद्दे नहीं है। इसी बीच ईडी को लेकर PM Modi का एक नया बयान आया है, जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर कि भ्रष्टाचार के खिलाफ जंग नहीं रुकेगी। ईडी के केवल तीन फीसदी मामले राजनेताओं के खिलाफ है, बाकी संतानवे फीसदी मामले दूसरे लोगों पर है। जी हाँ, प्रधानमंत्री मोदी का कहना है कि किसी भी स्तर पर भ्रष्टाचार का असर पूरे देश के लोगों पर पड़ता है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, भ्रष्टाचार को खत्म करना ही उनकी प्राथमिकता है, उनका पहला काम है। विरोधियों पर ईडी की कार्रवाई के आरोपों पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि ईडी के सिर्फ तीन फीसदी मामले राजनीति से जुड़े हुए हैं, बाकी संतानवे फीसदी मामले दूसरे कारोबारी या दूसरे लोगों पर हैं। दोस्तों, आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, ईडी यानी कि प्रवर्तन निदेशालय जो पैसों की धोखाधड़ी होती है उसकी जांच पड़ताल करता है। इस मामले में अभी हाल ही में कई नेताओं को गिरफ्तार किया गया क्योंकि इन पर शक है कि इन लोगों ने पैसों की धोखाधड़ी की है। तो जो पैसों की धोखाधड़ी का मामला है उसकी पूरी जांच ईडी डिपार्टमेंट द्वारा की जाती है। शायद आपको पता होगा अभी हाल ही में जब कई नेताओं को गिरफ्तार किया गया तो जो विरोधी पार्टियां हैं उनका कहना है कि बीजेपी पार्टी या कई लोगों ने खुल्लम खुल्ला कहा कि PM Modi ईडी का इस्तेमाल करके विपक्षी पार्टियों को डराना चाहते हैं, उनको कमजोर करना चाहते हैं। तो इसी पर PM Modi ने जवाब दिया है कि असल में ईडी के जरिए भ्रष्टाचार को खत्म किया जा रहा है और वैसे भी ईडी ने जितनी जगहों पर छापे मारे हैं, जितने लोगों को गिरफ्तार किया है, तो उसमें से केवल तीन फीसदी मामले यानी कि हर सौ में से तीन मामले राजनेताओं के खिलाफ है, लेकिन वही संतानवे मामले दूसरे भ्रष्टाचारियों के खिलाफ है जो लोग पैसों की धोखाधड़ी कर रहे हैं। देखिए अगली खबर कि जब आने वाले दिनों में बाबरी मस्जिद बनेगी तो मुसलमानों के साथ खड़ी होगी बसपा यानी कि बहुजन समाज पार्टी। मायावती के भतीजे आकाश आनंद ने दिया है ये बड़ा बयान। जी हाँ, लोकसभा चुनाव में बीजेपी राम मंदिर और सनातन धर्म का कार्ड खेलकर विपक्षी पार्टियों की घेराबंदी करने में जुटी हुई है। अब इसी बीच बहुजन समाज पार्टी ने ईद के मौके पर अभी हाल ही में खुलकर मुस्लिम कार्ड खेला। बसपा के सुप्रीमो मायावती के भतीजे और पार्टी के राष्ट्रीय समन्वयक आकाश आनंद ने मथुरा में साफ कहा कि बीजेपी ने राम मंदिर बनाया है, अच्छी बात है, लेकिन जब बाबरी मस्जिद बनेगी तो बसपा यानी कि बहुजन समाज पार्टी मुसलमानों के साथ खड़ी होगी। हालांकि दोस्तों, अब यहाँ पर थोड़ी बहुत ये कंफ्यूजन है कि अयोध्या में ही सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो मस्जिद बनाने के लिए जगह दी गई है, तो क्या मायावती के भतीजे उसी मस्जिद की बात कर रहे हैं या वो बात कर रहे हैं बाबरी मस्जिद की? उनके बयान से तो ऐसा ही लगता है कि वो बाबरी मस्जिद की बात कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में बाबरी मस्जिद फिर से बनेगी। जाहिर बात है इस वजह से माहौल थोड़ा गर्म हो गया है। देखिए अगली खबर की दस दिन की शूटिंग के पचास करोड़ चार्ज करेंगे अक्षय कुमार। वीर पहाड़िया की फिल्म में कोच का रोल निभाएंगे, स्काई फोर्स है नाम। जी अक्षय कुमार की फिल्म बड़े मियां छोटे मियां अभी हाल ही में रिलीज हुई। अब सुनने में आया है कि एक्टर जल्द ही वीर पहाड़िया की डेब्यू फिल्म स्काई फोर्स की शूटिंग पर जुटेंगे। आपको बता दें फिल्म में वीर एयरफोर्स ऑफिसर के रोल में होंगे, वहीं अक्षय कुमार इसमें कैमियो रोल में नजर आएंगे, यानी कि कुछ समय के लिए दिखेंगे। बताया गया वो इसमें कोच का किरदार निभाएंगे। Akshay Kumar sky force movie के लिए केवल दस दिन की शूटिंग करेंगे और ऐसा पता चला है कि केवल दस दिन के लिए अक्षय कुमार पचास करोड़ रुपए चार्ज कर रहे हैं। देखिए अगली खबर के बिहार राजस्थान समेत चौदह राज्यों में है बारिश की संभावना। इनमें एमपी यूपी के उनतालीस जिलों में आंधी आने और बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। जी हाँ, बिहार राजस्थान समेत चौदह राज्यों में मौसम विभाग ने अभी हाल ही में बारिश की संभावना जताई है। इसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, बिहार, तेलंगाना, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, पुडुचेरी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये सभी राज्य शामिल हैं। वहीं बताया गया मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम में, बैतूल में और नरसिंहपुर और छिंदवाड़ा समेत छत्तीस जिलों में आंधी समेत ओले गिरने का रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं यूपी के तेरह जिलों के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं बिहार में नौ जिलों में हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। इसके अलावा अगले दो दिनों के दौरान जम्मू कश्मीर, लद्दाख और हिमाचल प्रदेश में भारी बर्फबारी और बारिश के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। आसान शब्दों में कहें तो मौसम में ये सभी बदलाव या बारिश की आंधी आज और कल के दौरान होगी, यानी कि ये दो दिनों का अपडेट है। बाकी साथ ही मैं आपको बता दें कि एक और जहां देश में बारिश की वजह से तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है, तो वहीं कुछ इलाके ऐसे हैं जहां पर तेज गर्मी का असर देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने अभी हाल ही में कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के तटीय इलाकों में हीट वेव की भविष्यवाणी की है, यानी कि इन दोनों राज्यों में लू चलने की संभावना है। देखिए अगली खबर, गूगल ने इन डिवाइस के लिए पेश किया ताजा ताजा एंड्रॉइड पंद्रह का बीटा वर्जन। आइए बताएं अधिक जानकारी। जी हाँ, जानी मानी दिग्गज टेक कंपनी गूगल ने अपने कस्टमर्स के लिए बहुत ही खास और जरूरी अपडेट जारी किया है। जानकारी के मुताबिक गूगल कंपनी ने अपने एंड्रॉइड के अगले खास वर्जन के पहले बीटा अपडेट को अपने सालाना इवेंट से एक महीने पहले लॉन्च कर दिया है। हालांकि बताया गया फिलहाल ये अपडेट गूगल कंपनी के जो अपने फोन है पिक्सल, उन डिवाइस के लिए जारी किया गया है, लेकिन आने वाले दिनों में जब एंड्रॉइड पंद्रह लॉन्च हो जाएगा तो ये सभी फोन के लिए जारी किया जाएगा जो भी इसे सपोर्ट करेंगे। बाकी बताया गया एंड्रॉइड के पंद्रहवें वर्जन में यूजर को कई तरह की नई चीजें देखने को मिलेंगी, फोन चलाने का नया एक्सपीरियंस मिलेगा। देखिए अगली खबर की लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के लिए प्रचार करना चाहते हैं मनीष सिसोदिया, कोर्ट में लगाई है जमानत की याचिका। जी आम आदमी पार्टी के नेता मनीष सिसोदिया ने लोकसभा चुनाव 2024 में अपनी पार्टी के लिए प्रचार करना चाहते हैं। इसके लिए मनीष सिसोदिया ने अंतरिम जमानत की मांग करते हुए दिल्ली की कोर्ट का रुख किया है। इस मामले में सुनवाई स्पेशल जज कावेरी बावेजा दोपहर दो बजे के आसपास कर सकती हैं। शायद आपको पता होगा दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री यानी कि मनीष सिसोदिया शराब घोटाले मामले में तिहाड़ जेल में बंद है। अभी हाल ही में इसी केस में केजरीवाल को भी गिरफ्तार किया गया है और वो भी जेल में बंद है। हालांकि मनीष सिसोदिया अपनी पार्टी के लिए प्रचार करना चाहते हैं और इस वजह से उन्होंने जमानत की मांग की है। देखिए अगली खबर, शराब घोटाले केस में सीबीआई ने के कविता की रिमांड मांगी। जी हाँ, शराब नीति केस से जुड़े भ्रष्टाचार मामले में पूर्व सीएम केसीआर की बेटी के कविता को दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया, जहां सीबीआई ने कविता से पूछताछ करने के लिए पाँच दिन की रिमांड मांगी है। वैसे आपको बता दें कि कविता पर ईडी की कार्रवाई पहले भी हो चुकी है, क्योंकि शराब घोटाले में के कविता का भी नाम है। हालांकि अब कई और मामलों में सीबीआई के कविता से पूछताछ करना चाहती है। सीबीआई द्वारा कोर्ट से पाँच दिन की मांग की गई है कि के कविता को पाँच दिन के लिए रिमांड पे भेजा जाए पूछताछ के लिए। देखिए अगली खबर, इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू बोले, इसराइल दूसरी जगहों पर भी जंग करने के लिए है तैयार। कहा अगर हम पे हमला हुआ तो जवाब जरूर देंगे। अभी हाल ही में ईरान ने अटैक करने की धमकी दी थी। जी हाँ, इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने अभी हाल ही में बीते गुरुवार को कहा कि इसराइल गाजा के अलावा दूसरे मोर्चों पर भी जंग की तैयारी कर रहा है। ईरान का नाम लिए बिना इजरायली पीएम ने कहा कि अगर किसी ने हम पर हमला किया तो इसका जवाब जरूर देंगे। बात यह है कि अभी हाल ही में बीते एक अप्रैल को इसराइल ने सीरिया में ईरानी एम्बेसी के पास हवाई हमला किया था। इसमें ईरान के दो आर्मी कमांडर समेत तेरह लोग मारे गए थे। इसी के बाद ईरान ने इसराइल को बदला लेने की धमकी दी थी कि हम इसराइल पर हमला करेंगे और अमेरिका बीच में न आए। तब ईरान के उसी बयान पर इसराइल का जवाब आया है कि हम कहीं पर भी जंग करने के लिए तैयार हैं, अगर कोई हम पर हमला करेगा तो हम जवाब जरूर देंगे। देखिए अगली खबर, बॉलीवुड जोड़ियों की शादी पर नोरा फतेही ने कसा तंज, बोली इनमें सच्चा प्यार नहीं है, केवल पैसे और फेस के लिए शादियां करते हैं। जी हाँ, नोरा फतेही ने अभी हाल ही में जो बॉलीवुड की जोड़ियां हैं जिन्होंने अभी हाल ही में शादी की है या पहले भी शादी कर चुके हैं, तो बिना नाम लिए नोरा फतेही ने कहा कि ऐसे जोड़ों के बीच सच्चा प्यार नहीं होता है, बल्कि शादी की वजह पैसा और फेस होता है, यानी कि खूबसूरती वगैरह। देखिए अगली खबर के PM Modi भारत के टॉप ऑनलाइन गेमर से मिले। इन लोगों से गेमिंग इंडस्ट्री के बारे में बात की। इसी बीच PM Modi ने वीआर और मोबाइल पर ऑनलाइन गेम भी खेला। जी हाँ, प्रधानमंत्री मोदी ने अभी हाल ही में बीते गुरुवार को ऑनलाइन गेमर से मुलाकात की, यानी एक ऐसे गेमर जो ऑनलाइन गेम खेलते हैं। बताया गया PM Modi ने गेमिंग इंडस्ट्री के टॉप प्लेयर्स नमन माथुर, अनिमेश अग्रवाल, मिथिलेश पाटणकर, पायल धारे, अंशु बिष्ट और तीर्थ मेहता, साथ ही में गणेश गंगाधर से मुलाकात की। देखें अगली खबर के रूस और कजाकिस्तान के शहरों में बाढ़ की वजह से मची पड़ी है तबाही, एक लाख लोगों को घर खाली करना पड़ा है। जी हाँ, यूराल नदी में पानी बढ़ने के बाद अभी हाल ही में बीते बुधवार को रूस और कजाकिस्तान के शहरों और कस्बों में बाढ़ आ गई। इसकी वजह से एक लाख से ज्यादा लोगों को अपना इलाका खाली करना पड़ा है, घर छोड़ के जाना पड़ा है। रूसी शहर आरेनबर्ग के कई हिस्से पानी में डूब गए हैं। वहीं कजाकिस्तान में बाढ़ के कारण संतानवे हजार से ज्यादा लोगों को सुरक्षित जगहों पर पहुंचाया गया है, क्योंकि जहां पे ये लोग रहते थे वहां पे खतरा आ गया था।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.